हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल cricket expert में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान सुपर लीग के मैच नंबर 20 के बारे में, जो होना है Islamabad United बनाम Lahore qalandars के बीच। वीडियो में हम बात करेंगे दोनों टीमों की स्ट्रेंथ एंड वीकनेस की, एक स्ट्रेटजी बनाएंगे जिसे हम फॉलो करके dream11 में अच्छी खासी अर्निंग कर सके। दोनों टीमों की playing 11, pitch report, useful stats जो हमें dream11 टीम बनाने के लिए अहम होंगी। इसके बाद वीडियो के अंत में हम बनाएंगे एक बेहतरीन dream11 टीम जिसे पिक करके लाखों की अर्निंग हो सके। तो वीडियो को कहीं भी स्किप किए बिना अंत तक जरूर बने रहिए दोस्तों। इससे पहले आपसे कहना चाहेंगे, चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि पीएसएल के बाकी बचे हुए मैचों के बाद वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल मुकाबला जो 18 से 22 जून के बीच भारत और न्यूजीलैंड के बीच में होना है, इसका बेस्ट dream11 टीम। इसके बाद आईपीएल के बाकी बचे हुए सारे मैचों के साथ-साथ सभी नेशनल, इंटरनेशनल और डोमेस्टिक मैच का best dream11 team channel द्वारा बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड किया जा सकता है, जिसे लेकर लगाकर आप लाखों की अर्निंग बड़े आसानी से कर सकते हैं। तो वीडियो को बिना कहीं स्किप किए अंत तक जरूर बने रहिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल जरूर दबा लीजिए। अब आइए देखते हैं आज के इस मैच के बारे में कि क्या-क्या स्ट्रेटजी हमें फॉलो करनी पड़ेगी इसे अच्छी खासी अर्निंग करने के लिए। इससे पहले मैच से संबंधी इंपॉर्टेंट अपडेट जान लें तो ये 20वां मुकाबला भी वही same Sheikh Zayed stadium Abu Dhabi में होना है, जहां पर बैट्समैन और बॉलर्स दोनों के लिए समान अवसर है, बैलेंस विकेट है। 150 टू 160 बहुत कॉमन स्कोर यहां पर बनता है। ऑलराउंडर्स विशेष भूमिका में हैं। और बात करें इस मुकाबले के लिए यूजफुल स्टैट्स की इस वेन्यू की, तो यहाँ पर 38 मुकाबले हुए हैं। फर्स्ट बैटिंग वाली टीम 17 टाइम विन किए हैं, जबकि चेज करने वाली टीम ने 21 टाइम सफलतापूर्वक चेज करते हुए जीत हासिल की है। कोई भी मुकाबला टाई या ड्रॉ नहीं हुआ है। एवरेज स्कोर 157 और highest score Chennai Super King द्वारा 205 का किया गया था, जबकि lowest score Royal Challenger Bangalore ने किया था, जबकि 70 रन पे ऑल आउट हो गई थी पूरी टीम। बात करें दोनों टीमों की playing 11 की, तो Lahore qalandars की ओर से फखर जमान और टीम के कैप्टन सोहेल अख्तर की ओपनिंग जोड़ी। इसके बाद Mohammad Faizan, Mohammad Hafeez, Ben Dunk, Tim David, James Faulkner, Rashid Khan, Shaheen Shah Afridi, Haris Rauf और अहमद दानियाल playing 11 में जगह बनाते नजर आ रहे हैं। तो Islamabad United की बात करें तो उस्मान ख्वाजा के साथ पिछले मैच में ताबड़तोड़ 90 रन बनाने वाले कोलिन मुनरो, इसके बाद शादाब खान, हुसैन तलत, रोहेल नजीर, इफ्तिखार अहमद, आसिफ अली, फ़हीम अशरफ, हसी-, हसन अली, मोहम्मद वसीम जूनियर और फवाद अहमद खेलते नजर आएंगे।
दोस्तों, आइए अब हम बनाते हैं एक dream11 स्ट्रेटजी और बनाते हैं एक बेहतरीन dream11 टीम जिसे पिक करके इस मैच से हमको dream11 के माध्यम से अच्छी खासी अर्निंग हो सके। दोस्तों, dream11 की टीम बनाने से पहले आपको बता दें, ये हाई वोल्टेज मुकाबला है और यहाँ पर क्रेडिट का इशू रहने वाला है, खास करके dream11 के ऐप पर। तो किसी एक प्लेयर को, बड़े प्लेयर को ज़रूर हमको छोड़ना पड़ जाएगा, जिसके लिए हमें ज़्यादा क्रेडिट खर्च करनी पड़े। तो इसको ध्यान में रखते हुए ही हम कोई भी playing 11 dream11 बना सकते हैं, क्योंकि केवल 100 क्रेडिट है और यहाँ पर कई बड़े खिलाड़ी साढ़े नौ से दस क्रेडिट में आते हैं। तो सभी बड़े खिलाड़ियों को, ज़्यादा क्रेडिट वाले खिलाड़ियों को एक साथ एक टीम में पिक करना संभव नहीं है। इसे ध्यान में रखते हुए हम अपनी बेस्ट dream11 टीम बनाएंगे। और इसके अलावा आपसे ये कहना चाहेंगे कि टॉस के बाद एक बार ज़रूर अपनी टीम को स्किप कर लीजिएगा, जिससे कि वो सारे खिलाड़ी playing 11 में जो खेलते हैं वही आपकी dream11 टीम में हो, तभी आपको मैक्सिमम प्रॉफिट होने वाली है। तो आइए शुरू करते हैं इस मैच के लिए बेहतरीन dream11 टीम बनाने का काम। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग का ऑप्शन आता है, तो बेन डंक को हम पिक करेंगे विकेट कीपर बैट्समैन के रूप में। राहुल नज़ीर हालांकि अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन फ़िलहाल इनका बैटिंग फॉर्म अच्छा नहीं है, तो इनको स्किप करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। आप चाहें तो इनको अपने रिस्क पर रख सकते हैं। इसके बाद बैटिंग ऑप्शन में उस्मान ख्वाजा जो ओपनर बल्लेबाज हैं इस्लामाबाद के और पिछले मैच के हीरो रहे कॉलिन मुनरो, इन दोनों को हम पिक करेंगे। इसके बाद Lahore qalandars के ओपनर बल्लेबाज फ़खर जमान को हम पिक करेंगे। हालांकि अच्छी फॉर्म में अब तक नहीं नज़र आए हैं, जब से ये दूसरी बार पीएसएल का बाकी मुकाबला शुरू हुआ है, कोई बड़ी इनिंग्स नहीं खेल पाए हैं, लेकिन बहुत बढ़िया खिलाड़ी हैं, किसी भी मैच में वापसी कर सकते हैं। और एक पिक हम और रखेंगे सोहेल अख्तर के रूप में, Lahore qalandars के कैप्टन हैं और ओपनिंग करने आते हैं, तो इनको हम पिक कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों आती है ऑलराउंडर्स की बारी। तो मोहम्मद हफीज़ बहुत बढ़िया खिलाड़ी हैं, हालांकि गेंदबाजी तो कर नहीं रहे हैं और बैटिंग में कुछ बहुत अच्छे स्कोर अब तक नहीं किए हैं, लेकिन फिर भी काफ़ी तगड़े खिलाड़ी हैं। लेकिन आप देख सकते हैं इनके लिए हमें 10 क्रेडिट खर्च करने पड़ेंगे और हमारे पास कुछ क्रेडिट का इशू है, तो इनको हम छोड़ेंगे। आप चाहें तो किसी और बड़े खिलाड़ी को छोड़ के इनको पिक कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल हम इनको स्किप करते हुए शादाब खान को पिक करेंगे। बॉलिंग भी कर रहे हैं, एक आध विकेट हर मैच में निकाल रहे हैं, बाकी बैटिंग अच्छी करते हैं, तो इनको हम पिक कर लेंगे। एक और पिक हम जेम्स फाकनर के रूप में करेंगे, काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी हैं और बैट और बॉल दोनों से अब तक काफ़ी प्रभावित किया है। इसके बाद दोस्तों गेंदबाजों के ऑप्शन में चार गेंदबाज हम रखेंगे, जबकि देख रहे हैं बाकी पिछले मुकाबलों में विकेट खूब गिर रही हैं, तो राशिद खान को पिक करेंगे। अपने पिछले मैच में पाँच विकेट लिए थे और इसके अलावा ठीक ठाक बैटिंग भी कर लेते हैं अपना नंबर आने पर।
अगली पिक हमारी शाहीन अफरीदी के रूप में रहने वाली है, पाकिस्तानी तेज गेंदबाज जो लाहौर के प्रमुख गेंदबाज हैं। इसके अलावा दोस्तों अगली पिक इस्लामाबाद के लिए तेज गेंदबाजी करने वाले हसन अली को पिक करेंगे। ये भी अब तक काफ़ी अच्छे टच में दिख रहे हैं और ढेरों विकेट ले रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास केवल आठ क्रेडिट बचे हैं और आठ क्रेडिट में हम अहमद दानियाल को पिक करेंगे। ये अच्छे गेंदबाजी कर रहे हैं और ठीक ठाक विकेट निकाल रहे हैं, तो इनको हम पिक कर लेते हैं। तो टीम कंप्लीट हो गई दोस्तों। अब टीम के कंप्लीट करने के बाद हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप जो है कैप्टन और वाइस कैप्टन सिलेक्शन का। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन में काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। फ़खर जमान हालांकि बहुत अच्छे टच में नहीं है लेकिन बढ़िया खिलाड़ी हैं। इसके अलावा कॉलिन मुनरो जिन्होंने पिछले मैच में अकेले दम पे जिताया था अपनी टीम को। राशिद खान, जेम्स फाकनर सारे काफ़ी शानदार खिलाड़ी हैं। यहाँ पर हम राशिद खान को एज ए कैप्टन पिक करेंगे क्योंकि आप देख सकते हैं पिछले सारे मुकाबलों में बेहतरीन काम करते नज़र आ रहे हैं। जबकि वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पर कॉलिन मुनरो जो पिछले मैच में ताबड़तोड़ नब्बे रन किए थे, इनको हम वाइस कैप्टन पिक कर लेंगे। टीम प्रीव्यू में नज़र डालें तो टीम में एकमात्र विकेटकीपर बेन डंक हैं, चार बैट्समैन हैं उस्मान ख्वाजा, कॉलिन मुनरो, फ़खर जमा और सोहेल अख्तर, दो ऑलराउंडर फाकनर और शादाब खान हैं, जबकि चार गेंदबाज राशिद खान, हसन अली, शाहीन अफरीदी और अहमद दानियाल हैं। टीम के कैप्टन राशिद खान को पिक किया गया है, जबकि वाइस कैप्टन के रूप में कॉलिन मुनरो हैं। दोस्तों वीडियो का कंटेंट पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए और चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल जरूर दबा लीजिए। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।